नाम है pathaan का, जिक्र कहीं नहीं pathaan का, ट्रेलर में आप देखे होंगे। साउथ क्यों आगे बढ़ी है, साउथ क्यों आगे बढ़ी है? क्योंकि वो किसी को मतलब बेइज्जत नहीं, बेइज्जत नहीं करते हैं।
भैया मेरे देखने से लगता है कि फिल्म पे राजनीति नहीं करनी चाहिए।
अरे जब ट्रेलर ही ऐसा है तो मूवी में क्या सोच सकते हैं, पहली बात ये है। जब
तो अभी कोई कहे कि हरा रंग मेरा है, क्यों पहने हो तुम, क्या कहेंगे आप?
आपने कभी भी नोटिस किया होगा मतलब कि कभी वो लोग ग्रीन नहीं पहन सकते हैं।
हम्म।
धर्म का तात्पर्य क्या है?
भगवा रंग हम लोगों का एक सम्मान का प्रतीक होता है।
जैसे sharukh Khan बोले थे कि अगर हिंदू धर्म में जैसे अगर कोई बोल रहा है कि हिंदू में अगर किसी की औकात है तो pathan movie आप रोक करके दिखाइए।
नमस्कार, मैं शुभम और आप देख रहे हैं Bharat ek nayi soch. Bharat ek nayi soch इस समय एक पिक्चर आई है pathaan, उसी का हम पब्लिक रिव्यू कर रहे हैं। लोग क्या उस पर एक गाना रिलीज हुआ है जो बेशरम रंग है, वो कितना बेशरम है, कितना रंग है, रंग पे विवाद चल रहा है। और ना यहाँ पर कुछ लड़के हैं जो इसी कॉलेज से हैं या अगल-बगल पढ़ते हैं और ये पंत पार्क में हम लोग आए हुए थे और इन्हीं से बात करेंगे कहाँ तक सही है और इस पिक्चर को बायकॉट करना चाहिए या देखना चाहिए, कुछ संदेश देना चाहिए। तो क्या कहना चाहेंगे आप? आपने गाना सुना है?
जी हाँ, मैंने गाना तो सुना है। मैंने एक टाइम गाना सुना था, दो दिन या तीन दिन पहले मैंने इसको सुना था अभी। बट जो सॉन्ग है मुझे वो थोड़ा सा अप्रोप्रिएट नहीं लगा है, क्योंकि जो उसमें कलर यूज किया गया वो भगवा कलर है। और भगवा जब मैं से मैं बेसिकली हिंदू हूँ, मैं एक बनिया समाज से हूँ, और जैसे कि भगवा रंग हम लोगों का एक सम्मान का प्रतीक होता है हिंदू धर्म में। आपने भगवा कलर को एक इंटीमेट सीन में भी दिखा दिया है, उसमें कपड़े के रूप में भी दिखा दिया है। वो कपड़ा मतलब वो पहनने लायक भी नहीं है, लेकिन बॉलीवुड इसमें कुछ अपने एकदम पीक पोजीशन पे है कि मतलब हिंदू को थोड़ा सा उनको बेइज्जत बेइज्जत किया जाए। आपने कभी भी नोटिस किया होगा मतलब कि कभी वो लोग ग्रीन नहीं पहन सकते हैं। जितने तीनों मतलब जो बॉलीवुड हीरो हैं इस समय जो टॉप पे चलते हैं, sharukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan, इनका टोटल थीम होता है एक मतलब कि किसी तरह से हिंदू को बदनाम किया जाए। नाम जैसे कि बेसिकली इसका है pathaan, sharukh Khan की जो मूवी है, शायद ये जनवरी लॉन्च होने वाली है या रिलीज दिसंबर में रिलीज होने वाली है। तो उसमें नाम है pathaan, बट उसमें कहीं भी इस चीज़ का जिक्र नहीं किया गया कि मतलब pathaan संबंधित जो मुस्लिम कम्युनिटी उसका कहीं रिलेट नहीं है। टोटल मतलब थीम है कि भगवा रंग डाल दिए हैं, गाना नाम लगा दिए हैं रंग, besharam rang भगवा पे, तो इसका मतलब कुछ थिंकिंग नहीं बन रहा है।
एक कलर ही नहीं, कई कलर का कपड़ा पहना हुआ है। वो 10 सेकेंड का सीन है जिसमें वो भगवा सैफरन और आप उसको कलर ही कह सकते हैं। एक तरीके से आपकी पर्सनल चॉइस है कि आप काला पहने, नीला पहने, सफ़ेद पहने या सैफरन पहने, नारंगी पहने, उससे किसी धर्म या जाति पे तो कोई बात नहीं होनी चाहिए ना।
नहीं सर। सर जैसे कि मान लीजिए सर वाइट पहनते, ब्लू पहनते और भगवा कलर पहने हैं तो ये हिंदू धर्म का सीधे सीधे अपमान समझ हो रहा है।
एक अपमान समझ।
कैसे अपमान हो गया?
और सर भगवा कलर पहने हैं वो, ऐसा कपड़ा पहने हैं वो सर, उस, उस सीन को देखने भी लायक तो नहीं है, ऐसा वो पहनी है।
इसलिए तो सर ये हिंदू धर्म का अपना अपमान ही तो हुआ।
आपका बर्थडे होता है साल में एक बार, बर्थडे होता है, अब पैदा तो हुए एक ही दिन है ना, तो कुछ लोग कहते हैं क्यों स्पेशल होता है, भाई उस दिन पैदा हुए थे, स्पेशल, स्पेशल है। भगवान हम लोग के लिए स्पेशल है क्योंकि वो हमारा प्रतीक है, समझिए कि इज्जत का प्रतीक है। हम लोग जैसे इंडियन हैं, हिंदू हैं, सबसे पहली बात तो मैं इंडियन हूँ, इंडिया से मुझे बहुत प्रेम है, सारे हम लोग भाई बहन हैं, सभी लोग हैं, सब सही है। लेकिन आप एक भाई की बेइज्जती कर रहे हैं, ये चीज़ अच्छी नहीं ना है। आप मुस्लिम हैं, आप हिंदू की बेइज्जती कर रहे हैं भगवा रंग से। भगवान हम लोग तिलक लगाते हैं रेड कलर का और भगवा रंग का चोला पहनते हैं, हनुमान जी का वस्त्र है, उसको लोग पूजा करते हैं, इज्जत देते हैं, और उसको इस तरह से दिखाना मतलब कोई लाजमी मतलब अच्छी चीज़ तो है।
तो दस सेकंड का ही है बस,
वो एक सेकंड का क्यों ना हो, आपने तो अपमान तो किया। कोई आप किसी को गाली देते हैं, आप एक ही मिनट का गाली देंगे, ये तो अपमान ही है ना आप।
पता पिक्चर में कुछ अच्छा संदेश दिया जा रहा हो या कुछ ऐसा हो कि पिक्चर आप एक गाने के दस सेकंड के सीन से निर्धारित कर सकते हैं पूरा पिक्चर खराब होगा।
अरे जब ट्रेलर ही ऐसा है तो मूवी में क्या सोच सकते हैं, पहली बात ये है, जब ट्रेलर ही ऐसा है। और पीछे भी बैकग्राउंड मैंने देखा है, आमिर खान और सलमान खान और शाहरुख खान, तीनों खान की मैं बात कर रहा हूँ, उनका टोटल थीम आजकल यही रह रहा है कि मतलब हिंदू को समाज को थोड़ा सा डाउन किया जाए किसी तरह अपनी मूवी में। और मान चलिए 150 करोड़ जनसंख्या है इंडिया में और पूरा वर्ल्ड इसको देखता है हर चीज़ को, उसमें क्या एक थिंकिंग आती है पूरे वर्ल्ड में हिंदू बारे में, मतलब अ, इंडिया में छोड़ दीजिए, जो विदेशों में देखते हैं मूवी, जैसे सऊदी में लॉन्च होती है, बाकी जगहों पे लॉन्च होती है, तो बहुत एंटी मतलब जो मुस्लिम कंट्री है सॉरी, वो लोग बहुत सपोर्ट करते हैं उसको। वही चीज़ है, आप नेपाल में चले जाइए, नेपाल में बहुत इज्जत करते हैं, मोस्टली वहाँ पे हिंदू हैं, वहाँ बहुत इज्जत होती है, लेकिन वो लोग बाइकाट कर देते हैं कि भाई आपने हिंदू को बेसिकली आपने बेइज्जत किया है, साफ सी बात। नाम है pathaan का, जिक्र कहीं नहीं pathaan का, ट्रेलर में आप देखे होंगे, उसमें मेन ट्रेलर दिखा दस सेकंड का मेरे ख्याल से वो तीन मिनट का वो क्लिप था, ऑडियो वीडियो क्लिप, उसमें दस सेकंड के लिए सेफ्रॉन कलर यूज किया गया है। भाई इसकी क्या जरूरत थी ये मुझे बताइए। आप बिना उसको कलर तो यूज कर सकते थे, कोई और कलर एक्स वाई जेड कोई भी कलर ले लो आप कर सकते थे, आपने ग्रीन नहीं कभी यूज किया, ऐसा क्यों? मेरे पिताजी हैं वो शाहरुख खान के बहुत पुराने फ़ैन हैं, शाहरुख खान के, जी हाँ, थोड़ा सा वो लव सीन वगैरह ज़्यादा बनाते हैं मेरे पिताजी, थोड़ा फिल्मी स्टाइल में, तो मेरे पिताजी काफ़ी बड़े बड़े फ़ैन हैं। तो इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि वो हेट करते हैं, ये चीज़ नहीं है। लेकिन जो इस समय चल, ट्रेंड चल रहा है, जो ट्रेंड कहते हैं ना हमेशा कि नया वस्त्र का ट्रेंड चल रहा है, नया फैशन का ट्रेंड चल रहा है, इसमें नया ट्रेंड चल रहा है थोड़ा हिंदू को डिमोनेटाइज किया जाए, उनकी छवि बिगाड़ी जाए कि आप इस तरह से अगर करना, जो बात आप पहले क्वेश्चन पूछे हैं कंगना रनौत वाला, अगर कंगना रनौत ने बाई चांस अगर ड्रिंक किया हो भगवान रंग पहन के तो वो चीज़ गलत है, मैं उसका विरोध करूंगा, ऐसी बात नहीं मैं उसको सपोर्ट करूंगा। अगर आप गलत हैं, चाहे आप हिंदू हों, चाहे मुस्लिम हो, चाहे किसी समुदाय के हों, चाहे कोई मैं खुद हूँ, अगर मैं गलत करता हूँ तो मैं गलत हूँ, साफ सीधी बात। एकता नहीं ना है हिंदुओं में, बेसिकली एकता नहीं है। ये खान वगैरह कोई भी हो, मतलब मैं खान की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी गलत आदमी क्यों आगे बढ़ता है? क्योंकि आप सपोर्ट कहीं ना कहीं, अगर आप, आप अपोजिशन नहीं आ रहे हैं, अपोज नहीं कर रहे हैं, तो आप इसका मतलब सपोर्ट कर रहे हैं उनको। सपोर्ट से क्या होता है, वो और अपने आप को मतलब कहेंगे बस कोई है नहीं।
हमारे भारतीयों में तो बिल्कुल ये लोग का फिल्म देखना ही नहीं चाहिए।
पुरानी जो मूवी, पुरानी मूवी जो थी वो बेटर थी, नहीं बेटर थी, लेकिन इस समय तो बिल्कुल नहीं है।
नहीं, ये लोग की अब जो है
बाकी भी फिल्म इंडस्ट्री में बहुत लोग हैं, जैसे कि आपके ये अक्षय कुमार जी हो गए हैं या फिर और भी मतलब एक्टर एक्टर वगैरह हैं, एक्ट्रेस हैं।
फिल्म इंडस्ट्रीज में और क्यों नहीं हिंदुओं का धाक जम जाता है, ये हम जानना चाहते हैं।
क्यों शशि कपूर से लेके रणवीर।
नहीं, आप जरा बतला दें, जब से दाऊद इब्राहिम हुए उसके बाद कोई बतला दे कि अब क्यों नहीं थोड़ा फिल्म इंडस्ट्री में हिंदुओं का थोड़ा बोलबाला हो जाता है।
अच्छा, हिंदुओं का बोलबाला नहीं है।
बिल्कुल नहीं है।
साउथ में तो है ही, साउथ में तो है ही बिल्कुल।
साउथ की पिक्चरें बहुत बढ़िया चल रही हैं।
साउथ में वो अलग है, साउथ फिल्म इंडस्ट्रीज अलग है और ये मुंबई का अलग है।
साउथ क्यों आगे बढ़ी है? साउथ क्यों आगे बढ़ी है? क्योंकि वो किसी को मतलब बेइज्जत नहीं बेइज्जत नहीं करते हैं। वो हिंदू चाहे मुस्लिम है, वो वो अलग बनाते हैं, वो रेस्पेक्ट करते हैं, हर हर कास्ट को रेस्पेक्ट करते हैं।
बेइज्जत नहीं, वो अलग फिल्म इंडस्ट्रीज है, मुंबई में फिल्म इंडस्ट्रीज वाले।
अगर वो दिखाते हैं हिंदू को भी तो भी रेस्पेक्ट करते हैं। आपने देखा होगा वो पंडित जी का कोई मूवी है, उसमें एकदम रेस्पेक्ट के साथ हुआ है, मुस्लिम वगैरह सबका रेस्पेक्ट होता है। यही कारण है कि बॉलीवुड का जो ग्राफ है डे बाय डे वो डाउन हो रहा है और साउथ का ग्राफ बढ़ रहा है। साउथ के दर्शक ज़्यादा हो रहे हैं। आप के जी एफ देख लीजिए, बाहुबली देख लीजिए, highest grossing film in the ever है वो साउथ की इंडस्ट्री की। पुष्पा आई थी 2022 की, वो सबसे टॉप क्वालिटी की मूवी थी अभी तक की। और जो ये लोग बना रहे हैं वो समझिए मूवी नहीं है, समझिए केवल माइंड वॉश करने के लिए साजिश है बस, और कुछ नहीं है।
कुछ और लोग हैं यहाँ पर, हम कोशिश करते हैं कि ये लोग क्या टिप्पणी करते हैं। पिक्चर आ रही है pathaan,
ये तो हमको नहीं पता है सर, इसके बारे में हम नहीं जानते।
हम आप, आप pathaan पिक्चर एक आ रही है,
हाँ, इसके बारे में हमने देखा विवाद चला हुआ है। इसमें दीपिका पादुकोण जो है बिकनी पहनी हुई है भगवा कलर का।
बता। हाँ, हाँ,
जो भगवा कलर है वो संतों का प्रतीक है, ये उसके खिलाफ
हम्म। उसी गाने में कई तरीके के, मतलब वो तीन मिनट साढ़े तीन मिनट का गाना है, उसमें कई कलर बदले गए हैं, बस भगवा ही नहीं, काला भी, सफ़ेद भी, नीला भी, हरा भी और सैफरन जो भगवा आप कह रहे हैं, तो कहाँ तक उचित है कि वो दस सेकंड से आप उस पिक्चर को जज कर लेंगे या अपमानित हो गया हिंदू समाज या हिंदू धर्म और सनातन धर्म अपना अपमानित हो गया?
नहीं, मेरे को लगता है कि अपमानित नहीं हुआ क्योंकि कई सारा कपड़ा उसमें पहना गया है, तो कोई एक कलर का पहना हुआ होता तो हो सकता था, केवल सेफ्रॉन कलर पहने होते हैं।
हम्म। क्या आपको लग रहा है अपमानित हुआ है?
नहीं, अपमानित नहीं हुआ है, नहीं अपमानित नहीं हुआ।
तो रंग तो भगवा है,
तो कई सारा भी कलर पहने हैं ना,
भगवा तो सही रंग है।
हैं?
कई सारा कलर का पहना हुआ है उसमें दिखाया गया है। एक कलर यदि टारगेट किया गया होता तो मान सकते हैं कि अ, सनातन धर्म को भगवा कलर जो है वो अपमानित कर रहा है।
इनके कहने का मतलब ये है कि कोई कलर और कोई रंग जो है किसी धर्म को, भैया कहें कि धर्म को निर्धारित जरूर करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसमें तो अलग-अलग कपड़े चेंज किए गए हैं, कोई एक स्पेशल कलर बस भगवा ही नहीं यूज़ किया गया कि पूरा का पूरा गाना जो है वो भगवे में ही हो।
जी।
पहले पिक्चरें बनती थी, आज के डेट में पिक्चरें बन रही हैं, कितना अंतर है?
आजकल पैसे कमाने के उद्देश्य से बनते हैं फिल्म, ठीक है, पैसा मेन
नहीं, पहले नहीं पैसे कमाने के उद्देश्य से बनते थे,
नहीं, पहले समाज को ध्यान में रख के बनता था।
वो भी तो पैसा कमाते थे, बहुत ऐसे हीरो हैं पुराने।
पहले पैसा तो कमाते थे, समाज को ध्यान में रख के काम होता था। आज के समय में ये नहीं रह गया है।
हम्म। आइए कुछ लोग और हैं यहाँ पर बैठे हुए हैं, इनसे पूछते हैं।
भैया क्या नाम है आपका?
गौरव गौंड।
ये बताइए कि एक पिक्चर आ रही है pathaan, है, उसमें गाना आया बेशरम रंग, उसमें भगवा कलर का मतलब सैफरन कलर कलर कह लीजिए, नारंगी कलर कह लीजिए, उसमें 10 सेकेंड का एक्ट्रेस ने कपड़ा पहना है जो थोड़ा अश्लील है, तो क्या इस पे हिंदू सनातन धर्म पे कोई आक्षेप लग रहा है क्या?
हाँ सर। हाँ सर। जी हाँ सर।
है? कैसे?
जैसे कि ये जो भगवा कलर का कपड़ा है ये सनातन धर्म का प्रतीक है, इसलिए।
सर जैसा कि मेरा मानना है कि वो कपड़ा पहनना मतलब वो रंग का नहीं है, वो किस प्रकार से उस कपड़े को पहनती हैं उस पर विवाद चल रहा है। क्योंकि जैसे कि आप रामायण में देखते होंगे कि हमारी जो सीता माता हैं वो भी भगवा कलर का ही कपड़ा धारण करी रहती हैं, तो उनका तो एक ढंग है, वो कितने अच्छे तरीके से सर पे पल्लू ये सब तरीके से वो रखी रहती हैं। और जो इस फिल्म में वो कपड़ा पहना गया है वो किस तरीके से पहना गया है वो भी आप देख रहे होंगे, ट्रेलर में सब कोई देख रहा है। तो जहाँ तक मुझे लगता है यहाँ विवाद उस रंग से नहीं, विवाद उस तरीके से है कि जो वो कपड़ा पहना गया है।
जिस तरीके से उसको पहना गया है, आप नीला पहनिए, कटा पहनिए, फटा पहनिए, लड़के भी फटा जींस पहनना शुरू कर दिए हैं, लड़कियां पहनती हैं तो क्या आपत्ति है?
जी लड़कियां पहनती हैं।
वो तो एक एक्ट्रेस है, वो फिल्म शूट कर रही है, लेकिन आज के देखेंगे आप लड़कियां भी शॉर्ट कपड़े पहनती हैं, तो उन पे तो कोई विवाद नहीं होना चाहिए।
हाँ तो लड़कियां पहनती हैं तो वो पहन सकती हैं, उन पे कौन विवाद करता है फिर?
कर भी नहीं पाएंगे ना आप।
तो कौन कर रहा है उन पे विवाद? लेकिन वो
तो एक एक्ट्रेस पहन रही है तो क्यों विवाद है?
देखिए जैसे कि उस रंग को हाँ रामायण के तरफ से मतलब रामायण के सदी से ही उसको हिंदू अपने कलर को मतलब उस कलर को अपना प्रतीक मान चुके हैं। तो अगर उस कलर को अगर कोई उस ढंग से जिस ढंग से वहाँ पे पहना गया है अगर कोई पहनता है तो शायद कहीं ना कहीं उनको ठेस पहुँचे।
क्या आपने देखा बेशरम रंग गाना सुना है? pathan movie एक आ रही है, उसमें केसरिया रंग का भगवा कलर जो आप कहते हैं नारंगी कलर, उसका कपड़ा पहन के उसने गाना डांस किया है, तो क्या उस पे किसी हिंदू सनातन धर्म पे बात आ जा रही है क्या?
वैसे धर्म है क्या, आप पहले ये बताइए। धर्म मतलब
खड़े हो जाइए तो थोड़ा सा। हाँ। हम्म।
धर्म का तात्पर्य क्या है? धर्म मतलब है कि व्यक्ति किस प्रकार के कार्य कर सकता है, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं, धर्म मतलब ऐसा नहीं कि मैं टीका लगा लिया, पूजा कर लिया तभी मैं धार्मिक व्यक्ति हूँ, ऐसा नहीं है। धार्मिक मतलब है कि आप किस प्रकार के कर्म करते हैं।
pathan movie नाम है pathaan और sharukh खान बना रहे हैं, इस वजह से विवाद है कि और कोई रीजन हो सकता है?
अब विवाद का कारण कोई भी हो, मुझे पता नहीं विवाद का कारण क्या है, पर यदि अगर मैं, मैं रंग उंग, रंग का कोई वो नहीं करता हूँ, चाहे रंग केसरिया कोई भी व्यक्ति पहन ले, मुझे उससे कोई आपत्ति नहीं है।
रंग से कोई विवाद नहीं है।
अगर कोई हिंदू व्यक्ति है, अगर हरा कपड़ा पहने तो मुझे उससे कोई आपत्ति नहीं है। मैं खुद हरा कपड़ा पहन सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है मुझे।
मेरा नाम प्रिंस प्रजापति है।
हिंदू हैं आप?
मैं भी हिंदू हूँ।
तो अभी कोई कहे कि हरा रंग मेरा है, क्यों पहने हो तुम, क्या कहेंगे आप?
ये कोई ये नहीं कोई मानता कि आप हरा पहने कि पीला पहने, ये कोई नहीं मानता। आपका मन सच्चा होना चाहिए।
जैसे sharukh खान बोले थे कि अगर हिंदू धर्म में जैसे अगर कोई बोल रहा है कि हिंदू में अगर किसी की औकात है तो pathan movie आप रोक करके दिखाइए, ये तो गलत बोले हैं।
हम्म हाँ, अच्छा,
बाकी और जो कपड़ा पहने हैं उससे रंग में कोई नहीं, लेकिन ये जो बोले कलर वाली बात नहीं, बात ये बोले हैं कि जो हिंदू धर्म में अगर औकात है तो ये फिल्म रोक के दिखाए, वही है कि ये गलत है, इसको रोकना चाहिए पिक्चर को।
बात ये है, बात ये नहीं है कि कलर वाली बात है, बात हाँ, हाँ, अच्छा,
ये कहाँ बोला था वो?
बोले थे
वो बोला था कि पॉजिटिव सोच वाले देखे, ये नहीं बोला था कि
नहीं, पार्टी सोचा नहीं बोले थे, वो ये बोले थे कि हिंदू धर्म में अगर किसी को हिम्मत है तो रंग अरे पिक्चर रोक के दिखाए pathan मूवी।
हाँ, कहाँ से सुने थे आप ये बात?
मैं ऐसे ही तमाम आदमी से बीच में पब्लिक के बीच में
तो कुछ लोग झूठ भी अफवाह फैलाते हैं, क्या पता अफवाह फैलाया गया हो।
अफवाह फैलाए हो तो भैया वो तो फिर गलत है, लेकिन जो
तो आपकी मानसिकता बदल गई ना उस अफवाह के वजह से।
नहीं, जो जो मठा pathan movie जैसे हिंदुस्तान में है तो हिंदू के नाम से ही बनना चाहिए, हिंदुस्तान के नाम से ही बनना चाहिए।
क्या मुसलमान यहाँ नहीं रहते हैं?
नहीं रहते हैं वो बात नहीं है, लेकिन जो वो बोले हैं वो बात के लिए मैं बोल रहा हूँ।
तो, तो यहाँ पर धर्म और जाति की बात नहीं है, लेकिन आज के डेट में अगर 10 सेकेंड का वो सीन, लोग कह रहे हैं कि बहुत पिक्चरें बनी, जैसे कि ओ माय गॉड बनी, उसमें भी ए, बहुत सारी टिप्पणियाँ की गई।
एक उसकी बनी थी रणवीर सी कौन से र, ग, रास नहीं रासलीला कौन सी रामलीला बनी थी एक, उसको भी लेके काफ़ी बवाल हुआ था।
भूल भुलैया भूल भुलैया भी बनी थी उसमें भी तो उसमें।
संजय लीला भंसाली शायद उसके प्रोड्यूसर भी थे, तो बाद में उसका शायद नाम बदल के गलियों के रासलीला करके कुछ किया गया था।
भैया मेरे देखने से लगता है कि फिल्म पे राजनीति नहीं करनी चाहिए, क्योंकि समझिए अगर अगर हिंदी भाषा का प्रचार कर रहा है, हिंदी भाषा का प्रचार करने में सबसे अधिक भूमिका भूमिका फिल्म इंडस्ट्री का है। आप नेपाल में देखिए, नेपाल में भी हिंदी मूवी चलता है, वो हिंदी भाषा का प्रचार सबसे अधिक नेपाल में हो रहा है तो फिल्म के माध्यम से हो रहा है। अगर नॉर्थ ईस्ट में चले जाएंगे तो फिल्म के माध्यम से हो रहा है, अगर दक्षिण भारत में चले जाएंगे तो फिल्म के माध्यम से ही वो हिंदी भाषा का प्रचार हो रहा है। इसलिए हमको लग रहा है कि फिल्म का राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए, मतलब धार्मिक रूप से नहीं देखना चाहिए।
कहीं ना कहीं अभी हमारे हिंदी भाषा के ऊपर भी जो क्षति पहुंच रही है और ए, हमारी यही कारण है कि आज तक भारत कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं हो पाई है, क्षेत्रीय भाषा में भटके रह गया है। कहीं हमारे यूपी में देख लिए तो हिंदी है, उर्दू है, कन्नड़ चले जाइए कर्नाटका वहाँ कन्या कन्नड़ है, साउथ में जो विविधता, लेकिन कोई राष्ट्रीय भाषा नहीं बन पाई है। इसीलिए इसीलिए कोई अगर मूवी को लेकर बहिष्कार करे तो राजनीतिकरण कर रहे हैं पार्टियाँ, और पिक्चर को देखना चाहिए, कोई भी पिक्चर हो।
मैंने थोड़ा सा हरा कलर पहना, मैं हिंदू हूँ, तो क्या अगर कोई कहे कि हरा कलर मेरा लिखा लिया गया है या भगवा कलर मेरा लिखा लिया आप नहीं पहन सकते हैं, तो ये गलत है। सबसे बड़ी बात, और उस पिक्चर की बात करें, उसमें 10 सेकंड का सीन है, उस 10 सेकंड के सीन पे बस इतना विवाद, इतना विवाद कि उसमें क्यों इस तरीके का अभद्र कपड़ा पहना 10 सेकंड के लिए भी, तो उससे क्या हम पूरी पिक्चर को जज कर लेंगे या उस एक्ट्रेस की कैरेक्टर को जज कर लेंगे या पूरा पूरा बॉलीवुड को जज कर लिया जाएगा?
रंग से किसी को जज नहीं किया जा सकता है। अगर भगवा रंग देखा जाए तो आप चले जाएंगे हमारे देश के बगल में भूटान देश है, वहाँ पे जो राजा की जो पर्सनल सुरक्षा होती है वो भगवा कलर से, भगवा कलर के रंग की रहती है। इसलिए रंग का कभी मनो राजनीतिकरण या धार्मिकरण नहीं करना चाहिए।
नहीं करना। आप, आपका क्या विचार है?
इस बात करिए
सेम विचार है। एक पिक्चर आई है pathaan, उसमें भगवा कलर पे विवाद हो रहा है, बस क्योंकि उसमें जो लड़की है, जो एक्ट्रेस है, उसने भगवा कलर पहन के डांस कर दिया है। विवाद होना चाहिए, नहीं होना चाहिए?
नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए। पिक्चर देखना चाहिए, पिक्चर देखना चाहिए।
हाँ पिक्चर देखना चाहिए।
पिक्चर देखते हैं आप?
हाँ देखते हैं देख
हाँ? sharukh खान की पिक्चर है pathaan, देखेंगे?
देखेंगे।
देखेंगे। आप देखना चाहेंगे?
ये देखना चाहते हैं तो स्वतंत्रता की बात हो जाती है, क्योंकि हम कुछ भी पहन सकते हैं, कुछ भी हमें खाने पीने की आज़ादी मिली हुई है, कुछ भी पहन सकते हैं, इस पर कोई प्रतिबंध नहीं लगाना चाहिए।
देखिए, अभिव्यक्ति की आज़ादी सबको है, लेकिन कहीं ना कहीं इसमें पॉलिटिकल पार्टीज तो नहीं है इन्वॉल्व कि इस तरीके का विवाद करेंगे, मुस्लिम और हिंदू करेंगे तो कुछ ना कुछ बात बन जाएगी हमारी।
जैसे पार्टी मतलब राजनीति पूरा तरफ से राजनीतिकरण दिख रहा है और राजनीतिकरण राजनीतिकरण और धर्म के आधार पे मतलब बांटने की कोशिश की जा रही है। लेकिन हमको लगता है कि रंग का और पिक्चर का मतलब किसी भी चीज़ का मतलब धार्मिकरण और राजनीतिकरण नहीं करना चाहिए।
वो जब कहते हैं हमारी संस्कृति में कई रंगों से बनी हुई है, सारे लोग यहाँ पर रहते हैं, बहुत प्रेम से भाव से रहते हैं, कुछ ऊंच नीच होती रहती है, घर में भी होता है तो बर्तन लड़ते हैं तो कहीं ना कहीं विवाद होता है। तो इतना बड़ा देश है तो कहाँ से बात आ जाती है कि ये हिंदू है, ये मुस्लिम है, ब्राह्मण है, क्षत्रिय है?
जब धर्म में आता है तो विरोध करना चाहिए।
क्या धर्म में आता है कलर?
कलर हाँ।
आपका कौन सा कलर है?
हाँ हमारा तो मैरून कलर है।
मैरून कलर है। मैरून तो अभी पहने हैं, तो कह रहे हैं धर्म का कलर होता है, तो आपका कलर भगवा है या हरा है?
हमारा तो भगवा है।
भगवा है, मतलब वही पहन, पहने तो नहीं है भगवा आप?
हम्म। नहीं पहने नहीं है।
हाँ? तो कैसे एक कलर जो है निर्धारित कर दिया कि इससे अपमानित हो जाएगा, इससे मान बढ़ जाएगा?
ऐसा कुछ नहीं है कलर से, लेकिन सब ऐसा ही माहौल बना दिए हैं कि हमारा भगवा कलर है, हमारा ग्रीन है।
हाँ। पिक्चर देखना चाहिए, नहीं देखना चाहिए?
पिक्चर तो मात्र मनोरंजन का के कारण ही देखना चाहिए, उसको सीरियस नहीं लेना चाहिए। वो लोग तो अपना पैसा कमाने के लिए जो चलेगा वही बनाएंगे।
हम्म, जो चलेगा बनाएंगे।
हम्म, उससे भी
अगर कुल-, कुछ गलत संदेश दे रहे हैं तो उसका विरोध करना चाहिए, नहीं करना चाहिए?
करना चाहिए, करना चाहिए।
करना चाहिए। सवाल तो बहुत पैदा होते हैं, लेकिन बात यहाँ पर आके रुक जाती है कि एक पिक्चर बनती है, कितने पैसे लगते हैं उसको बनाने के बाद, अगर सीधे एक पर्टिकुलर समाज के लोग उसको बायकॉट कर देते हैं तो पिक्चरें बननी बंद तो नहीं होंगी, लेकिन कहीं ना कहीं उनको उतनी मेहनत है। एक, एक एक्टर बहुत मेहनत करता है किसी को पिक्चर बनाने में, अगर वो अच्छी पिक्चर लग रही है छोटी सी चीज़ों के लिए उसको बायकॉट नहीं करना चाहिए, देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए पिक्चर।
नहीं हाँ, देखना चाहिए।
लेकिन बात यहाँ पर आके रुक नहीं जाती है। कुछ कहना चाहेंगे आप?
ये बताइए कि क्या नाम है, पिक्चर देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए pathaan?
अब लोगों की अपनी अपनी सोच है,
आपकी क्या सोच है?
देखेंगे और क्या।
देखेंगे, मजबूरी में तो नहीं देखेंगे कि हम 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 कह रहे हैं तो
हाँ, जैसा कि नहीं, मजबूरी नहीं, देखिए ऐसा है कि अगर मौका मिलेगा तो देखेंगे, नहीं मौका मिलेगा तो हम कोई ऐसा नहीं है,
मतलब ऐसा नहीं है कि ना बायकॉट नहीं करना चाहिए ना, उसका विरोध तो नहीं करना चाहिए।
बॉयकॉट बॉयकॉट वगैरह का नहीं है कुछ ऐसा कोई।
आप बायकॉट करेंगे कि देखेंगे पिक्चर?
देखेंगे पीछे देखेंगे।
पिक्चर देखेंगे तो कोई ऐसा विशेष दिक्कत तो नहीं है, लेकिन काहे अफवाह उड़ाया जा रहा है?
<laughs> ऐसा कोई कहने वाले लोग कहेंगे ही, देखने के बाद ही मालूम चले कैसा है पिक्चर, क्या
कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम कहना है।
कहना है। <laughs>
तो इस तरीके की चीजें हमने दिखाई। अरे बता दीजिए क्या दिक्कत है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, कोई बात नहीं है। देश में हर व्यक्ति को बोलने की आज़ादी दी गई है, वो विरोध भी कर सकता है, समर्थन भी कर सकता है, हर तरीके की चीज़ों को बता सकता है, लेकिन किसी पिक्चरों को बिना देखे, बिना समझे, बिना जाने बायकॉट न किया जाए। और मैं इस तरीके के वीडियोज़ इसलिए बनाता हूँ पब्लिक रिव्यूज़, क्योंकि जनता ही पिक्चरों को देखती है, उसको मिलियंस बिलियंस में पहुंचाती है, उसका टर्नओवर बनाती है या तो फ्लॉप कर देती है। तो भारत एक नई सोच में बने रहिए, देखते रहिए भारत एक नई सोच। मैं shubham tripathi, नमस्कार।